कोविड में व्यादिक्षमत्व बढ़ाने के लिए काफी आयर्वेदी काउशधिया उपलब्द है कोई कहता है अश्वगंदा लो कोई कहता है गुडूची लो कोई कहता है शतावरी लो तो कोई कहता है चवंद प्राश लो सामाने विक्ति काफी कंफ्यूज है कि अगर हमे कि आपके लिए कौनसी दवाई या सही है तो कुपया ये वीडियो अन तक अवश्य देखें मैं डॉक्टर प्रसाद वेद्य गए 22 साल से गोरे गाउं मुंबई में आयरवधी केमां पंचकर्म चकित साल है चला रहा हूं कोविड चालो होने के बाद में हमारे पास कई पेश हो सकता है कोरोना ने मानुपूरी दुनिया में एक डर का माहौल पैदा कर दिया है खास करके अनलॉकडाउन होने के बाद में ये चिंता काफी बढ़ चुकी है पहले तो हम घर पे बैठे रहे थे थे अब हम सबजी लाने के लिए बाहर जाते है बैंक में जाते अपने डे अधिक्षमत्व आपकी रोक से लडने की शक्ति और ये शक्ति बढ़ाने के लिए आयरवेद में कई अच्छी आउश्रदिया बताई गई है तो वह हम देखते हैं कि इसमें से कौनसी आउश्रदिया आपके लिए काफी अच्छी या लाबदायक साबित हो सकती है कोरोना स सबसे पहला होता है हाई रिस ग्रूप हाई रिस ग्रूप में भी हम तीन सब डिविजन करते हैं सबसे पहला है एज के हिसाब से जिसमें वृद्ध व्यक्ति या फिर प्रेगनेंट लेड़ी लैक्टेटिंग मदर या बच्चे इनका समावेश होता है दूसरा है रोक के हि साब से यानि जिसे ब्लैड पेशर है डाइबिटीस है कैंसर है या जो कोई स्टिरोइड जैसी इबिनिटी सप्रेसेंट डवा ले रहा है और तीसरा है कि जो कामकाज के वज़े से मैक्जिमम बाहर जा रहा है जिसे बाहर की दुनिया से संपर्क करना ही पड़ता है और नया कंसेप्ट करोना से चालो गया तो ज घर 모든 के कांप पर आपड़ता है जिसका बाहर के दुनिया से संपर्क काफी कम हरता है यहने हम लोर इस में लिए और तीसरा ग्रूप जो सब का ग्रूप है ज़िसमें फतना या लो रिस्क सभी लोग आते हैं वो है common group, सबसे पहले हम देखते है common group जिसमें high risk और low risk दोनों का समावेश होता है, इस group के लिए हम 5 ओचवदियों का या 5 प्रक्रियों का सुझाव करते हैं, सबसे पहले आता है चवनप्राश, चवनप्राश है एक ऐसी अद्बो दवशद है जिसे हम सबने सेवन करना चाहिए, चवनप्राश 2000 साल पहले आचार्य चरक ने चरक सहिता में लिखा था, तब से अब तक चवनप्राश का उप्योग हम सभी कर रहे हैं, चवनप्राश का टेस्ट बच्चों को बुड़ों को सभी को बहुत अच्छा लगता है, चवनप चवनप्राश एक उत्तम रसाय नोशदिये, तो उसका उपयोग खाली पेट ही करना चाहिए, खाली पेट पे सुभे दो चोटे चमज या 10 ग्राम के मातरा में बढ़ों के लिए एक चोटा चमज या 5 ग्राम के मातरा में चोटे बच्चों के लिए इसका इस्तेमाल करें, इसके उपर अगर हम गाय का दूद पिये, तो इसके लाब कई गुना बढ़ जाते हैं, चवनप्राश में आप सब जानते हैं कि आवला एक प्रमुग द्रव्व है, तो इसका टेस्ट थोड़ा सा खटा या कसेला इस स्वरूप में होता है, अगर आपका चवनप्राश चवनप्राश जरूर ले सकते हैं, अगर आपका चिकित सक अपने बनाया हुआ चवनप्राश आपको देना चाहता है, तो उसे अवश्य ले, क्योंकि यह चवनप्राश उसके निगरानी में पढ़ाया जाता है, तो उसके क्वालिटी काफी अच्छी होती है, दूसरा उप गुल्ला करने से आपके गले में या नासा के पिछले भाग में, जिसे हम फैरेंजियल एरिया कहते हैं, उस भाग में जमा हुआ कफ निकल जाता है, और वह पैसेज काफी हद तक खाली हो जाता है, अब एक रिसेंट संशवधन के एसाब से हर रोज दिन में दो बार गुल् या शटबिंदू तेल ऐसे कई तेल सामान्यता डाले जाते हैं, नस्य कभी करना चाहिए, नस्य यानि नाक में तेल डालना यह एक सिंपल विधी है, आप जब मास्क पहनते हैं, तो मास्क पहनने के पहले दो बुन अपने दोनों नसीकाओं में अवश्य डाले, नस्य का सा तो एसे ही बैठे रहे थोड़ासा गर्दन को पीछे दोंड ले थोड़ा धीरे से अंदर साइस ले बहुत- बार यह तेल आपके गले divulgen करके उसे थूख दीजिए अगर बाई मिस्टेक यह तेल आपके पेट में भी चला जाए तो उसमें कोई चिंता करने के ज़रूरत नहीं है नस्य के दो प्रमुक फायदे होते हैं एक नस्य से नैसो फैरेंजल एरिया क्लीन हो जाता है जैसी आप नस्य करते हो तो आपको छीक आ जाती है और उ इसके खिलाब लडने के लिए आपके नेजो फैरेंजल मिकोसा को एक एक्स्टा प्रोटेक्शन का लेयर दे देता है चौथा उपा है स्टीम स्टीम एनी घरम पानी की भाफ लेना स्टीम लेने से सबसे बड़ा फाइदा यह होता है कि आपका नेजो फैरेंजल एरिया क्ल नहीं नहीं होती पांचवा सबसे इंपोर्टेंट गवर्मेंट ने जो गाइडलाइन बताई गई है इसमें दो प्रमुक है एक मास का उप्योग अवश्य करें बाहर जाते समय और दूसरा दोनों में कम से कम 6 फीट का अंतर जरूर रखें जिसे हम सोशल डिस्टेंसिंग क बढ़ेगी और हम कोरोना से संक्रमित होने का चांस काफी हद तक कम हो जाएगा दूसरी ग्रूप की वर बढ़ते हैं जो है हाई रिस जोन में जो पांच हमने उपाय बताय है उसके साथ में और दो उपाय हम बताते हैं जिससे उपाय से आपको कोरोना से संक्रमित होने का च चिलने पर सबसे पहले जो लगाई जाती है वो हल्दी तो हल्दी का एंटिसेप्टिक एंटिबैक्टरियल गुंड हम सब को ध्यात है हल्दी एक उत्तम रसायन है नहीं वह इम्मिनिटी बढ़ाती है बलकि वह रिसिंट संशधन के हिसाब से कोरोना के एंट्री के लिए भी क कुमिनोड काफी कम मात्रा में रहता है तो इसका उपयोग हमें इतना फाइदा नहीं पहुचाता मार्केट में कुर्कुमिनोड 95% इस कॉंसेंट्रेशन में हल्दी के कई ब्रैंड एवलेबल है इसमें से कोई भी ब्रैंड आप चूस कर सकते हैं अपनी चिकितसत के सलह से लेकिन एक बात का अवश्य ध्यान रखे हल्दी ये काफी गरम आउश्यदी है तो इसका उपयोग केवल दूद के साथ या फिर घी के साथ ही करें ताकि इससे आपको मैक्जिममम लाब हो और साइड इफेक्ट या इससे कोई तकलिफ ना हो दूसरी आउश्यदी है अच्छी तरह से बढ़ सकती है इन दस वहिद्यों ने मिलके जो फॉर्मिला बताया वह है आयुश्कवात आयुश्कवात में चार प्रमुक इंगेडियेंट है तूलसी दालचिनी सौंट और काली मरी ध्यान रहे कि ये चारों इंगेडियेंट काफी गरम में तो उसका आयुश्कवात टैबलेट आयुश्कवात सीरप इसमें से कोई भी आप अपने सहलियत के इसाब से चिकित सक्के सला से यूज कर सकते हैं आयुश्कवात फांट हम पेशन को जादा सेजेस्ट करते हैं आयुश्कवात यानि काड़ा बनाने से अच्छा हम उगर उसका आधा काफी हद तक अच्छा होता है अब यह फांट क्या है एक ग्लास गरम पानी में एक चमच आयुश्कवात चूरंड या फिर आयुश्कवात ग्रैनियल्स मिलाया जाता है साथ में उसके उपर अगर आप आधा लिंबू निचोड़े और गुड खड़ी शक्कर या फि जिने साइनस की विमारी है या फिर जिने कंटीने सर्दी होना नाक से पानी आना ऐसे टाइप के सिम्टम्स रहते हैं उन्हें आयुश्कवात का सेवन अवश्य करना चाहिए ध्यान रहे जैसे मैंने पहले बता है आयुश्कवात के इंगेडियन काफी गरम है तो पित प्र ग्रूप कहते है वर्क फॉर्म हों में एक नया कंसेप्ट कोरोना के काल में पैदा हुआ है जिसमें अगर हम आफिस में 8 या 10 गंटा काम करते थे तो इसमें 16 गंटा 18 गंटा तक काम करना पड़ता है जिससे कि काफी हद्तक स्ट्रेस बढ़ चुका है इस ग्रूप के लिए दो आउश्वदिया काफी अच्छे साबित होती है सबसे पहली है अश्वगंदा अश्वगंदा ना कि आपकी इम्मिनिटी बढ़ाती है शारीक शक्ति बढ़ाती है बट मेंटल स्ट्रेस के लिए भी एक काफी अच्छी आउश्वगंदा भी चूरन घनवटी या इम्मिनिटी पैदा करेंगी दूसरी अउश्वदी है गिलोय या फिर गुडुची गुडुची का दूसरा नाम है अम्रुता ऐसे कहते हैं कि समुद्र मंतन के समय अम्रुद बिंदू जमीन पे गिर गए और उस जगा में जो वनस्पति पैदा हो गई उसका नाम है अम्र होता रिष्ट इसका भी उपयोग आप अपने चिकित्सक के सला से जरूर कर सकते हैं और बुडुची एक अत्यंतों उपयोग तर असायन है इन सब अउश्वदियों के साथ में और कई चीज़े भी काफी इंपोर्टेंट है यह ध्यान रहे कि इन सब के साथ में ही आपकी प्रतिकारशक्ति को अच्छी बनाने के लिए सबसे उपयोग है उत्तम आहर, विहार, स्ट्रेस फ्री लाइफ, मेडिटेशन, ध्यान, धार्णा या फिर योग और व्यायम ऐसी चीजों का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो अवश्य ही आपकी प्रतिकारशमता काफी हद बढ़ सकती है, ध्यान रहे कि हमें ये आउसर मिला है कि हम अपने बिते हुए लाइफ में क्या गलतिया कर चुके है उसका आवलोकन कर सकते हैं और डेफिनेटली ये गलतिया सुधारने का प्रयात्न कर सकते हैं जिससे हमारा अगला जीवन काफी सुखी, समरुद्ध और स् अंतीम बात है जो काफी इंपोर्टेंट है, इस पूरे वीडियो में हमने जो दवाईयां बताई है वो इंग जनरल सेफ है, लेकिन इसका उपियो केवल आपके चिकित सक के सलहा अनुसारी करें, कई बार नस्य करने पर अनु तेल या फिर पंचेंद्रिया वरधन तेल डा का इस्तिमाल आपके चिकित सक के सलहा बिना ना करें, दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताईए, ये वीडियो के बारे में या फिर आईरवेद के बारे में अगर आपके कोई सवाल हो तो हमें जरूर पूछिए, धन्यवाद